Assalam o Alaikum, कैसे हैं आप लोग? I hope कि बिल्कुल ठीक होंगे। तो जी आज हम जा रहे हैं Greenvalley, थोड़ी सी ग्रोसरी शॉपिंग करनी थी, ज़्यादा तो नहीं, हम यहाँ से दालें वगैरह ही लेते हैं तो क्योंकि वहाँ की दालें बहुत अच्छी होती हैं। तो ये देखिए मेरा पौधा कितना प्यारा लग रहा है और मौसम बहुत मज़े का हो रहा है, बादल आए हुए हैं पूरे, हवा बहुत अच्छी चल रही है, तो हमने सोचा कि इससे फ़ायदा उठाएं। तो चलें जी चलते हैं। तो बस निकल पड़े थे फिर हम हमने सोचा कि आज मौसम अच्छा है तो फिर बाहर का काम कर ले रहे हैं, क्योंकि गर्मियों में जिस दिन मौसम अच्छा हो उस दिन बंदे की ईद हो जाती है और दिल करता है कि बाहर के जितने भी काम हैं वो सारे एक ही दिन में वो कंप्लीट कर ले बंदा, मगर ऐसे हो तो सकता नहीं है क्योंकि ज़ाहिर सी बात है सारे काम एक ही दिन थोड़ी ना निकलते हैं। और हवा इतनी तेज़ चल रही थी और ठंडी हवा चल रही थी, शुक्र है अल्लाह का ये भी बात है कि ठंडी हवा चल रही थी और हवा से जो है वो बादल उड़ी जा रहे थे बस ऐसे। और आप गौर से देखो ना तो ऐसे लगता है कि जैसे आप भी बादलों के साथ चलते जा रहे हो चलते जा रहे हो। बस फिर हम Greenvalley पहुंच गए। वहाँ से हमने ज़्यादा देर तो लगानी नहीं थी, बस दालें वगैरह ली हमने, राइस लिए वहाँ से कि ट्राई करने थे। गार्ड के राइस आ नहीं रहे थे, हम गार्ड के ही राइस यूज़ करते हैं लेकिन वो आ नहीं रहे थे, तो हमने सोचा कि फिर कोई और तो ट्राई करना ही है अब। तो बस हमने फिर यहाँ से राइस भी ले लिए और सेला लिए हैं क्योंकि बिरयानी में हमारे सेला राइस ही यूज़ होते हैं, तो बस वो लिए हैं। और फिर बाहर ये देखें रश कितनी ज़्यादा हो रही है। मौसम अच्छा है तो ज़ाहिर है हम अपनी ग्रोसरी का काम करने गए हैं तो लोग इंजॉय करने के लिए तो आए हुए होंगे। तो बस यहाँ पे जितने भी ये फूड शॉप्स हैं, रेस्टोरेंट्स वगैरह हैं, यहाँ पे अच्छी खासी रश पड़ी हुई थी, हर कोई आ रहा है कोई जा रहा है। तो और इस जगह पे ट्रैफिक इतनी ज़्यादा होती है कि उन उन्होंने कोई भी बेसमेंट्स वगैरह नहीं बनाई हुई पार्किंग के लिए, जिसकी वजह से रोड के ऊपर ही गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं। हालांकि इतना बड़ा एरिया है, बेसमेंट तो बनाई बनानी चाहिए ना हर जगह पार्किंग के लिए, बट नहीं बनाई, क्या कह सकते हैं। फिर हम घर आए, हमने अपने खाने का कुछ इंतज़ाम किया, Dahi Bhalle बनाए। Dahi Bhalle होते हैं या दही बड़े होते हैं, हम तो दही भल्ले ही बोलते हैं, आप लोग अपने हिसाब से मैनेज कर लें। तो बस जल्दी जल्दी से कटिंग शटिंग की, आलू बॉईल करके हमने रखे हुए होते हैं कि कभी भी ज़रूरत पड़ जाए तो बना लो। तो बस जल्दी से चीज़ें मिक्स की, प्याज को बीच में डाला, सब्ज़ मिर्च डाली और फिर उसके बाद ये भल्ले बन रहे हैं। अच्छा, भल्ले बड़े मज़े के गोल गोल से बनते हैं, पहले हमारे सही नहीं बनते थे। ये मैं आपको आंच दिखा रही हूँ कि इस आंच पे आपने रखना है, फ्लेम इतने इससे ज़्यादा नहीं करना। तो बस गोल गोल बनते हैं, पहले हमारे ठीक नहीं बनते थे, फ्लैट हो जाते थे। अब जब से रेसिपी हमने चेंज की है तो अब बड़े मज़े के फूले फूले और गोल गोल बनते हैं और अंदर से बड़े सॉफ्ट होते हैं। अगर आप लोग कहेंगे तो मैं कंप्लीट रेसिपी आपके साथ शेयर कर दूँगी।
लेकिन बनाने के बाद आपने उनको पानी में डिप लाजमी करना है ताकि अंदर से वो सॉफ्ट हो जाएं। तो पानी में डिप कर, अब करने लगी हूँ मैं भल्लों को, और उसके बाद कुछ देर के लिए उनको सोक करके रखी रखना है। फिर उसके बाद हम निकालेंगे, निकाल के अपने दही पे डालेंगे। लोग उसके ऊपर से दही डालते हैं, नीचे भल्ले डाल के ऊपर दही डालते हैं, लेकिन हम बैटर बना के रखते हैं और उसके अंदर दही डालते हैं हम। अब ये देखें नीचे से पूरा डिप कर रही हूँ मैं ताकि वो जो है वो पूरे अच्छे तरीके से अंदर से सोक करें। इसके बाद निकाल के इसमें से, और आपने ये देखें डायरेक्ट दही के अंदर डालें। और अच्छा, हम लोग ना थोड़े थिन खाते हैं, दही को इतना थिक नहीं रखते, ज़रा थिन थिन और बैटर रखते हैं दही का ताकि वो खाने में अच्छे भी लगें। फिर उसके बाद ऊपर से उसके चटनियाँ और पापड़ी एंड दिस एंड दैट. बग़ैर पापड़ी के तो मुझे बिल्कुल भी मज़ा नहीं आता, क्योंकि क्रंच होता है ना, एक सॉफ्ट सॉफ्ट सी सारी चीज़ें होती हैं, तो उसके अंदर जब तक कोई क्रंच ना आए आपको तो वो मज़ा नहीं, मज़े का नहीं टेस्ट लगता मुझे तो स्पेशली। बाकी फिर भी कर लेते हैं गुजारा, मेरा नहीं होता। तो बस फिर उसके बाद हमने इसके ऊपर सॉसेस डाली डिफरेंट और इन्जॉय किया। फिर उसके बाद ये रात का क्लिप है, हम लोग वॉक के लिए निकले थे, तो आ, मैंने सोचा कि थोड़े से क्लिप्स ले लूँ। चांद इतना प्यारा लग रहा था और था भी आई थिंक फोर्टीन का, तो आई थिंक हाँ फोर्टीन का ही था। तो ये लड़के जो है वो यहाँ पे मैच खेल रहे थे। और अच्छा होता है कि आप जो है वो फ्रेंड्स के साथ सारा दिन की इतनी हेक्टिक रूटीन के बाद रात को थोड़ा सा फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कर लेते हो तो बंदा रिलैक्स हो जाता है। और फिर जब मिल बैठते हैं फ्रेंड्स तो एक दूसरे की प्रॉब्लम्स भी शेयर करते हैं, तो बंदा माइंड रिलैक्स हो जाता है आपका। फिर उसके बाद एक घर बन रहा था, तो हमने वहाँ से थोड़े से क्लिप्स लिए कि चलो अगर किसी का घर कंस्ट्रक्ट हो रहा है तो उसको आइडिया ही मिल जाएगा। अच्छा ये वॉल बड़ी अच्छी लगी थी, इन्होंने टाइल्स से डिज़ाइनिंग की भी थी और वो बड़ी अच्छी लग रही थी। तो बस फिर उसके बाद हमें थोड़े बहुत जितने भी क्लिप्स मिले बड़ी मुश्किल से मैंने बनाए। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। कल तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।